ब्रीज मोहन योग केंदर में आपको मैं आज स्वागत करता हूँ और भीषण कमरदर, पुराना से पुराना कमरदर चाहे वो किसी कारण से हुआ हो, चाहे चोट लगने के कारण हुआ हो गिरने के कारण हुआ हो या मानसिक तनाव के कारण कहीं नस दब रहा हो उसके कारण हुआ है, या गाड़ी चलाने के कारण, मोडशागिल चलाने के कारण हुआ है तो उसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं एल वन से एल फाइब में ज़्यादातर समस्यां होती है तो आईए, ये है सेतु बंधासन इसमें इट के बाल लेटकर दोनों अथेली को ये एक हो गया स्टेप, यानी एक स्टेप को करने में सेतु बंध में पांचव का 20 सेकंड लाएगा, यानी 5 सेकंड सास भरते हुआ उपर पांस सेकंड होल्ड किया, फिर पांस सेकंड में दीरे दीरे वापस फिर नीचे आकर के 5 सेकेंड होल्ड किया यानि एक बार करने में आपको 20 सेकेंड लग रहा है और इसको 20 बार करना है 20 राउंड तो 20 गुना 20 यानि 400 सेकेंड आपको एक सितुबंद आसन में लगेगा अब इसका दूसरा स्टेप है आप दोनों हाथों को माथे के पीछे लगा देजिए मरका टासन का पहला स्टेप दोनों पैरों को सटाईए सास को भरते हुए पैर को बाई तरफ ले गए उठना उठने पर यणी यणी पर उठा उठे पर 5 सेकेंड होल्ड करेंगे सब में टाइमिंग वही है फिर सास को छोड़ते हुए धीरे धीरे 5 सेकेंड में बीच में ला देंगे फिर सास को भरते हुए 5 सेकेंड में पैर को दूसरे तरफ जाने देंगे यह है मरका टासन का पहला स्टेप कितना भी आप रिटायर हो गए हो पूरे दुनिया के लोगे दी आपको मना कर दिया हो कि आप नहीं ठीक हो पाईएगा तो आप मेरे पास आईए और आपको अभ्यास के करम के दोरा नहीं आपको पता चलेगा कि यह अभ्यास यह दिन यमित रुप से किया जाए देखा देता हूं अभी यह पहला श्टेप हुआ इसमें भी पांचव का बीस यानि एक श्टेप को करने में आपको बीस सेकेंड लग रहा है इसको भी बीस वार करते हैं यह दस वार बाएं अभी इसका दूसरा श्टेप दिखाएंगे दोनों पैरों को फैला दीजे पूरा फैला यह दो फिट की दूरी अब सांस भरते हुए बाई तरफ गिरने दीजी हाँ देखिए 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 क्या अभ्यास बहुसंदर काफी संदार अभ्यास गर्दन को देखिए इसमें उल्टा घुमाक रखना है और पांच सेकेंड होल कर दीजे यह ओल्डिंग टाइम पांच सेकेंड जो है यह नए सादकों के लिए है यह आपको रोज एक एक सेकेंड दो द कर सकते हैं बाद में बहुत सुंदर अभ्यास दोनों तरीकों से यह अभ्यास हो रहा है कि शरीर की स्थिति कि दूसरा स्टेप करें थोड़ा पैर फैला लेजिए एक बाद पैर फैला यह दोनों हाँ कि गर्दन गिराई इधर यह सब आँख बंद करके भी कर सकते हैं आँख खोलने कोई जरूत ने है कि यह आपको दस से 20 राउंड करना है तो प्रभू की भक्ति के साथ करिए यह प्रमात्मा मैं अभ्यास में लगा हूं मैं तो फल की चिंता भी नहीं कर रहा हूं कि यह तो सत्य है कि जैसा हम करेंग क्या होगा नहीं होगा कैसे होगा कब होगा फैदा करेगा कि नहीं करेगा कि जब बुरे कर्म करने वाले खैनी खाने वाले सरापीने वाले कभी सोचते ही नहीं है कि इसे फैदा होगा कि घाटा होगा हम अच्छे कर्म करने वाले संसय में पड़ जाते हैं कि बहुत संदर अभ्यास देखें काफी संदार अभ्यास यह है मर्कट आसन का दूसरा एस्टेप वह दस-दस बार एस्टेप आपको कम से कम करना था अब इसका तीसरा एस्टेप लीजिए सोजाएए मर्कट आसन का तीसरा एस्टेप है गर्दन और गिराई इधर धिर धिर मरोड़ी पूरा यह पूरा गाल सट जाना चाहिए आपको रोज पर्यास करना है यह तम 90 परसेंट हो गया है सही देखिए बहुत पर्फेक्ट अभ्यास है थोड़ा सा खाली गर्दन को और मरोड़ेंगे क्योंकि मेरुदंड तो माथे के पास से चल रहा है जवर्दस्ती नहीं मरोड़िए गया बहुत शुन्दर अभ्यास अब इसी में आप कम से कम 10 सेकंड होल्ड करिए पुराने सादक हैं आप 30 सेकंड तक ले जा सकते हैं सास की गती को आप समान कर सकते हैं लेते छोड़ते रह सकते हैं यहां देखिए एक दम पर्फेक्ट अभ्यास आसनों में इतना दम है प्रणयाम में योग में इतनी शक्ती है कि हम उसके महत्तों को केवल समझ नहीं पाते हैं खीची बहुत अद्भूत अभ्यास है यह गर्दन पौर थोड़ा सा गिरा देंगे ठाक बन कर लिजे 10 सेकंड होल्ड करिए प्रभू का ध्यान करिए कोई भी देवी देवता का ध्यान करिए अपने माता पिता का ध्यान करें फुर्वजों का ध्यान करें सुवसक्तियों का आवाहन करें कि हे प्रभू हमारे तन और मन में आप आरों के परदान करें और यह जो तन हमें मिला है मानाव का बड़ी अनमूल यह जीवन है क्योंकि बड़ी मुश्किल से हम लोगों ने इसको पाया है नहीं तो 84 लाख जीवों के प्रकार है भटकते रहते हैं उसी में करमों के हिसाब से मानो जीवन प्राप्त करके और हम सजग नहीं होकर के फिर दूसरे जीवों में भटकने के लिए शरीर को छोड़ देते हैं तो आईए कमरदर के लिए बिसेश पैकेज आपने देखा है तो एक बार बिरिज मुहन योग चैनल को सब्सक्राइब लाइक कमेंट सोचिया जरू करेंगे आज बड़ी हमें खुशी हो रही है कि अब सभी साधक जो पुराने हैं एकदम परफेक्ट अभ्यास में हो गए हैं बहुत संदार अभ्यास